बचपन में आपने जादू तो ज़रूर देखा होगा। ये होता ही इतना खास है जो बड़ों को भी बच्चा बना देता है। उनमें उत्सुकता जगा की। जादू तो आपने बहुत देखे होंगे जिसमें हाथों से पैसा बनाना मेरा पसंदीदा था। और अगर जादू सम्राट शंकर दिखा रहे हो तो क्या कहने। और एक खबर अब निकलकर सामने आ रही है कि देश के प्रसिद्ध जादूगर सम्राट शंकर की ज़िंदगी पर फिल्म बनने जा रही है। तो क्या आप इस फिल्म को देखना चाहेंगे? नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव और आप देख रहे हैं N27 News. भारतीय सिनेमा में जादू को लेकर लोगों की दिलचस्पी तो शुरू से ही रही है। जादू को लेकर सिनेमा से अब तक करीब 50 फिल्में बन चुकी हैं, जिनमें अमिताभ बच्चन को लेकर बनी प्रकाश मेहरा की फिल्म जादूगर भी है। लेकिन अब पहली बार किसी जादूगर की ज़िंदगी और जादुई खेल की हकीकत को दर्शाने वाली फिल्म बन रही है। वो फेमस जादूगर और कोई नहीं सम्राट शंकर हैं और इस फिल्म का नाम होगा जादू मेरी नज़र। विभिन्न भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह के लिए बन रही ये फिल्म एक डॉक्यू ड्रामा होगी, जो देश विदेश में 45 सालों में करीब 25,000 शो कर चुके जादूगर सम्राट शंकर की जिंदगी और उनकी अब तक की यात्रा को फिल्म के माध्यम से दर्शाया जाएगा। सम्राट शंकर जहां देश के नंबर वन जादूगर के रूप में जाने जाते हैं, वहां वे अब तक 18,000 चैरिटी शो भी कर चुके हैं, जो न केवल उन्हें एक महान जादूगर बनाता है बल्कि एक महान इंसान भी साबित करता है। बहरहाल फिल्म जादू मेरी नज़र का निर्माण हरिराज फिल्म्स के बैनर से होगा, जबकि फिल्म का निर्देशन वरिष्ठ पत्रकार और सुप्रसिद्ध फिल्म समीक्षक प्रदीप सरदाना करेंगे। प्रदीप सरदाना कई बरस पहले जादूगर सम्राट शंकर पर दूरदर्शन के साथ मिलकर 10 एपिसोड का एक सीरियल भी बना चुके हैं, इसलिए उन्हें अच्छा खासा एक्सपीरियंस भी है। पिछले साल जनवरी में भी डीडी नेशनल और आकाशवाणी दिल्ली ने सम्राट शंकर को लेकर एक विशेष कार्यक्रम प्रसारित किए थे। इधर कोरोना काल में भी उन्होंने अपनी जादू से जागरूकता फैलाने का काम किया था, जिसमें उन्होंने मास्क, सैनिटाइजर जादू से बना के दिखाया था, ताकि लोगों के बीच इसकी जागरूकता बढ़े और लोग इसका इस्तेमाल करें। फिल्म की शूटिंग दिल्ली मुंबई के साथ सम्राट शंकर की जन्मभूमि हरियाणा के ऐलनाबाद और राजस्थान के श्रीकरणपुर में भी होगी। सम्राट शंकर देश के ऐसे जादूगर हैं जिनके शो विभिन्न राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री से लेकर कई फिल्मी कलाकार देख चुके हैं। सम्राट शंकर कहते हैं, मुझ पर और जादुई कला को लेकर फिल्म बनना खुशी की बात है। मैं हमेशा कहता रहा हूं कि जादू कोई तंत्र मंत्र का खेल नहीं है, यह एक कला है जिसे हाथ की सफाई और कुछ यंत्रों की सहायता से किया जाता है। लोगों के इस अंधविश्वास को दूर करने और अपनी इस विरासत को सभी में बांटने के लिए मैंने हाल ही में एक ऐसा मैजिक बॉक्स भी बनाया है जिससे कोई भी जादूगर बना सकता है और आसानी से जादू कर सकता है।
अपनी इस फिल्म के माध्यम से भी मैं यही संदेश देने की कोशिश करूंगा कि जादू सिर्फ एक कला है, इसे काला जादू या जादू टोना कहना और दुष्प्रचार नहीं करना चाहिए। ये कहना सम्राट शंकर का है। और इस फिल्म को आप देखने के लिए कितने उत्साहित हैं ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और फिल्म देखना चाहेंगे या नहीं इस पर अपनी ज़रूर राय दें। और ऐसी खबरों को देखने के लिए देखते रहें N27 News.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।